चीन पाकिस्तान का गेम ओवर दुश्मन देशों के खिलाब भारत का सक्त तेवर 41 देशों के साथ मिलकर अब दुश्मनों का काम तमाम करेगा ये नया हिंदुस्तान जिहां दुश्मनों के नापाख खेल को बिगारने के लिए भारती नौसेना सबसे बड़े वार गेम की तैयारी में जुट गई है इंडियन उस्यन में भारत के दोस्तों का सबसे बड़ा युद्धा भ्यास होने जा रहा है जिस सुनकर चीन पाकिस्तान काप रहा है हंदुस्तान के साथ एक तालिस देशों की दोस्ती ने चीन और पाकिस्तान की चैन छेन ली है इंडियन उस्यन में अब दुश्मनों की हरचाल पर रहेगी भारत की नजर यानि भारत के आसपास की सबुद्री सीमा अभेद्धी हो जाएगी एक तालिस देशों के इस मिलन से देश के दुश्मन चीन पाकिस्तान दोनों को जलन हो रही है इस वोर्गी में सब्तल युदपोर्ट समुद्र मन्थन करेंगी जिससे बिजिन से लेकर इसलामाबाद तक टेंशन में है इस बेमिसाल ताकत का मिलन हेंद महासागर में हो रहा है लेकिन जिनपिंग और इमरान इस पर नजरे गड़ाए बैठे हैं साल दो हजार बीस में नौसेना का ये निरनायक युद्धा व्यास है दो दशक पहले जब मिलन की शुरुवात हुई तो सिर्फ चार देश शामिल हुए थे लेकिन दो हजार बीस में पहली बार हंड महासागर में भारत के साथ 41 दोस्त इकठा होंगे मिलन युद्धा व्यास अबकी बार अंडमान में को बार दूप में नहीं विशाखा पत्नम में होगा युद्धा व्यास के लिए 12 विदेशी वोशिफ की मंजूरी मिल चुकी है इस युद्धा व्यास में अमेरिका, युके, फ्रांस, रूस, जैपान, औस्टेलिया जैसे कई बड़े देश हिस्सा लेए चीन और पाकिस्तान अक्सर भारत के खलाब साजिशे रचते रहता है ऐसे में देश की हजारों मील लंबी संबुद्री सीमा की तरफ कोई आँख उठा कर भी ना देख सके इसके लिए भारत ने अब पूरी तयारी कर ली है इसके लिए भारत ने चुन्चुन कर 41 ऐसे देशों को इकठा किया है जो चीन के खिलाब भारत का साथ दे सकते हैं